आज मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने वाले हैं अरविंद केजरीवाल। बता दें कि दिल्ली की रामलीला मैदान में शपथ ग्रहण समारोह होगा, जहां समारोह में विभिन्न क्षेत्रों से करीब 50 लोग मंच साझा करेंगे। तो तीसरी बार सीएम पद की शपथ लेंगे अरविंद केजरीवाल। तो आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल जो आज दोपहर करीब 12 बजे मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे। बता दें कि तीसरी बार मुख्यमंत्री बनेंगे अरविंद केजरीवाल, जहां केजरीवाल के साथ छह विधायक भी मंत्री पद की शपथ लेंगे।
मनीष जी, दिल्ली की अगर बात की जाए तो आम आदमी पार्टी जिस तरीके से जीती है उसमें लगता है कि किस तरीके, क्योंकि तमाम बातें की जा रही थी, इधर हो उधर हो, तमाम बयानात के बीच अब अगर पाँच साल करके आगे निकलेंगे तो किस तरह की चीजें जो आपको लगता है कि मतलब हाँ ये अरविंद केजरीवाल ने कर दिया होगा या ये अब अलग
चुनाव के बीच तो देखिए कयास लगना लाजमी है। चुनाव होगा, जब भी कंपटीशन होगा उसमें कौन हारेगा कौन जीतेगा, इसके कयास लगने भी चाहिए और यही डेमोक्रेसी है। लेकिन अब जबकि चुनाव हो गया है और आम आदमी पार्टी को सत्तर में से बासठ सीटें मिल गई हैं, आम आदमी पार्टी के ऊपर जिम्मेदारी है कि अब अगले पांच साल दिल्ली में वो काम जो पिछले पांच साल से हुए उसको और आगे बढ़ाना है और हमारा पूरा मेहनत, पूरी समर्पण उस पर रहेगा कि अगले पांच साल भी जनता के मन में कॉन्फिडेंस हो कि हमने सरकार चुनी, जनता सरकार ने हमारे लिए काम किया।
हम्म, क्या एक आखिरी मैसेज मनीष सिसोदिया देना चाहेंगे क्योंकि आज के बाद आप लोग काम पे लग जाएंगे?
आज जब मैं शपथ ले रहा हूं, मुख्यमंत्री जी शपथ ले रहे हैं और मंत्री शपथ ले रहे हैं, मैं दिल्ली के एक एक वोटर का तहे दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं कि उन्होंने नफरत की राजनीति के ऊपर ईमानदारी की राजनीति, शिक्षा की राजनीति, काम की राजनीति को चुना। इसके लिए तहे दिल से धन्यवाद।
विधानसभा में सहयोग चाहेंगे जो भी बीजेपी से आए हैं, अपोजिशन जो है?
नहीं, निश्चित रूप से चाहेंगे विधानसभा में आ, उनकी कड़ी नज़र हमारे काम पे रहे और वो बिल्कुल क्रिटिकल रहे हमारे काम को लेके। हम उनका क्रिटिकल होना ही हमारे सहयोग करना है।
हाँ, सेंटर का सहयोग किस तरह से क्योंकि अब
उम्मीद करते हैं कि सेंटर पिछले से ज़्यादा सहयोग करेगा। और thank you.
चलिए, शुक्रिया, शुक्रिया, thank you sir.
तो मनीष सिसोदिया को आप सुन रहे थे। आज अरविंद केजरीवाल के साथ ये भी शपथ लेने वाले हैं और शपथ लेने से पहले बातचीत यहाँ पर करते हुए और उम्मीद ये जताते हुए, जैसा कि पिछले पांच साल के कार्यकाल में देखा गया कि केंद्र की सरकार काम नहीं करने दे रही, लेकिन ऐसे में उम्मीद यहाँ पर इस बार जताई है कि केंद्र सरकार पूरा सहयोग करेगी।